आज इस पर एक बहुती इंट्रेस्टिंग स्टोरी सुनते हैं एक बार की बात है एक भूड़ा आदमी था जिसके चार बेटे थे वे चारों बहुती ज़्यादा आलसी थे एक दिन भूड़ा वेक्ती बिमार पड़ गया और बिस्तर पर अपने आकरी दिन गिन रहा था वो अपने बेटों के भविश्य को लेकर बहुत चिंतित था क्योंकि ये वक्त काम करने में बहुत जिजगते थे पुत्रों को विश्वाश था कि भाग्य उनका साथ देगा भूड़े आदमी का स्वास्त हर दिन बगड़ता गया और उसने अपने बेटों से उनके भविश्य के बारे में बात करने का फैसला किया लेकिन उनके बेटों ने उनकी एक नहीं सुनी अंत में भूडे ने अपने बेटों को काम के महत्व का एहसास कराने के लिए एक चाल खेलने का फैसला किया उसने अपने सभी पुत्रों को बुलाया उन्हें उसके पास बैठने को कहा उसने कहा कि उसके पास सोने के सिक्कों से भरा एक खजाना था और वहाँ उन चारों के वीच समान रुप से साजा करना चाता था युवक खुश हुए और पूछे कि पिता खजाना रखा कहा है बुड़े विक्ती ने उत्तर दिया मुझे वास्थान ठीक से याद नहीं है जहां मैंने खजाना चिपाया था हाला कि खजाना का डिब्बा हमारी भूमी में दफन है मैं वास्तव में उस जगा के बारे में निश्चित नहीं हूँ जहां मैंने खजाने का डिब्बा चिपाया है आलसी जवान बेटे बले ही खुश थे लेकिन उन्हें इस बात का दुख था कि भूड़ा उस जगा को भूल गया था जहां खजाना चिपा था कुछ दिनों के बाद भूड़ा आदमी मर गया बेटों ने खजाने की पेटी खोजने के लिए जमीन खोदने का फैसला किया उन्होंने बहुत मेहनद की और अपनी जमीन खोदी उन्हें उस जमीन में खजाना कहीं नहीं मिला अंत में उन्होंने अपने जमीन में एक जगा खोदने का फैसला किया जो बाकी छेदरे से थोड़ा सा अलग था बेटों का मानना था कि उस थान पर खजाना दफन किया होगा उन्होंने विशिष्ट स्थान को घहराई से खोदा लेकिन पानी के अलावा कुछ नहीं मिला जमीन और मौके से बहते पानी को देख एक राह गिरने बेटों से खेती की बात की उनकी सलाह पर चारों बेटों ने सबजियों के बेज बॉय और अपनी भूमी में साग और फूल वाले पौधे लगाए क्योंकि भूमी प्रचुर मात्रा में पानी के साथ उपजाओ थी कुछ ही हफ़तों में यह पौश्टिक सबजियों और साग के साथ उपजाओ उध्यान बन गया चारों बेटों ने सबजियों को अच्छी कीमत पर बेच दिया और अच्छी कमाई की तब उन्होंने महसूस किया कडी महनत थी जिसे उनके पिता ने खाजाने का डिबा कहा दीरे दीरे चारों पुत्रों ने अपने आलच से परविजय प्राप्त की कटिन परिक्षम किया अधिक से अधिक धन खमाया इसलिए कडी महनत से हमें हमेशा सफलता मिलती है पर कई बार सफलता मिलने में हमें समय लगता है पर जब भी वह सफलता हमें मिलता है वह अंगिनत होता है जिसकी तुलना और किसी की भी सफलता नहीं कर सकती इसलिए दोस्तों जीवन में हमेशा कड़ी मेहनत करो सफलता जरूर मिलेगी धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में